राम राम सा, जय जवान जय किसान। आज मैं दिल्ली में हूँ और टीम JVP Media Group के साथ हैं प्रोफेसर डॉक्टर रमेश चंद जी बजाड़, जो भारत के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता वाले नीति आयोग में आप स्थायी सदस्य हैं। वर्ष 2015 से प्रधानमंत्री जी के साथ आप काम कर रहे हैं। इससे पहले भी आप कृषि अर्थशास्त्री के रूप में विभिन्न संस्थानों और विशेष नवाचारों के रूप में कार्य करते रहे हैं। कई सारी देशों की यात्राओं का अनुभव है। देश में कृषि के निर्माण, विकास और उसमें क्या और नए नवाचार लाए जा सकते हैं, उस पर लंबे समय से आप काम कर रहे हैं। मूलतः डॉक्टर साहब पंजाब मूल के हैं और अब दिल्ली में रहते हैं, तो पूरे देश का अनुभव है, पूरी दुनियादारी का अनुभव है और प्रधानमंत्री जी के साथ विशेष रूप से काम कर रहे हैं, तो उनके विजन पर काम करने का अपना एक विशेष योग्यता भी रखते हैं। तो डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मुझे इंटरव्यू लेने आए।
जी, साथ ही सर सबसे जानेंगे कि जिस तरीके से आप ग्रामीण परिवेश से निकल कर आए, किस तरीके का ग्रामीण परिवेश रहा, किस तरीके से एक शिक्षा की ललक आपके अंदर आई और आप जहाँ पर चुनिंदा लोग पहुँच पाते हैं, क्योंकि नीति आयोग में तो मुझे लगता है कि देश के बहुत कम लोगों को, बिरले लोगों को अवसर मिलता है इतनी सारी योग्यताएं, विशेषज्ञता हासिल करने का, तो उस पद तक पहुँचे हैं, तो उसकी एक प्रारंभिक जर्नी को मैं जानना चाहता हूँ।
मेरी जो स्कूल लेवल की एजुकेशन है वो पंजाब के एक गांव में हुई। हमारा परिवार एक किसान परिवार था और वहीं पे मैं पैदा हुआ, होशियारपुर डिस्ट्रिक्ट के गांव रत्तेवाल में, और वहीं पे बड़ा हुआ और वहीं पे मैंने मैट्रिक किया।
जी।
आ, हमारा इलाका बाकी पंजाब के निस्बत एक थोड़ा इकोनॉमिकली बैकवर्ड रीजन है और वहाँ उस समय कोई इरिगेशन वगैरह भी ज़्यादा अच्छी नहीं होती थी।
जी।
लोगों को रोज़गार के लिए भी ज़्यादा लोग हमारे इलाके के मंडियों में जाकर मजदूरी वगैरह करना, इस तरह का काम करके गुजारा करते थे। मेरे पिताजी तो बिरला के एम्प्लाई थे, हमारा परिवार थोड़ा अलग था, लेकिन मेरा जो पर्सनैलिटी, मेरे जो बचपन के इम्प्रेशंस जो थे वो उन लोगों पे आधारित थे कि ये लोग कैसे गुजारा करते हैं। तो उनको देखकर मैं शुरू से ही ज़िंदगी में मेहनत करना और कुछ ऐसा करना कि ये जो इतना कड़ी मेहनत के बावजूद भी आ, बहुत से लोग अपना इलाज नहीं करवा पाते थे, अच्छा खान पान नहीं आ, कर सकते थे, अच्छा मकान नहीं था, कि इस स्थिति को कैसे परिवर्तित किया जाए, ये मेरे एक मन में इस तरह के विचार रहते थे।
ईश्वर की कृपा से मेरी एजुकेशन अच्छी रही। मैं अपने ब्लॉक में दसवीं कक्षा में अव्वल नंबर पे आया। आ, लेकिन मेरा कृषि के प्रति बहुत झुकाव था। हमारे हेडमास्टर साहब और आ, मेरे पिताजी भी ये चाहते थे कि मैं जलंधर कॉलेज में आ, या तो साइंस लेकर मेडिकल की ट्राई करूं, या पिताजी का मन था कि मैं कॉमर्स वाली साइड पे जाऊं। लेकिन हमारे गांव के दो लड़के पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना में मेरे से सीनियर जो थे वो वहाँ पढ़ते थे। मैं उनसे बात करता रहता था, मेरा मन वहीं जाने का था तो मैं वहीं गया। फिर मैंने वहाँ से बीएससी किया, एमएससी किया और फिर मैं यहाँ पूसा में ही, जहाँ हम आज ये डिस्कशन कर रहे हैं, मैं ये इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो कि दुनिया के जो टॉप के इंस्टीट्यूट हैं, जैसे मेडिकल में हम एम्स कह देते हैं, तो ये उस तरह का टॉप का संस्थान रहा है। फिर यहाँ मुझे फेलोशिप मिला, मैंने यहाँ जो है पीएचडी किया और फिर मैंने अपनी एकेडमिक जर्नी जो है शुरू की पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से। मैं और भी कई संस्थान जो है वहाँ वहाँ काम किया।
इसके बाद में सर आप जब पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर के बाद में दिल्ली में कब आए, किस तरीके से जुड़े?
जी जी, मैं आ, दिल्ली में एक संस्थान है इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ, वहाँ पे मैं आ गया था।
जी।
उसको इकोनॉमिक्स का एक बहुत टॉप का इंस्टीट्यूट मानते हैं।
जी।
तो मैं वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में वहाँ आया था। तो वहाँ मैं एसोसिएट प्रोफेसर था। तो मुझे वो इंस्टीट्यूट इतना अच्छा लगता था कि, और दिल्ली का एनवायरनमेंट मुझे लगा कि एकेडमिकली ग्रो करने के लिए इंडिया में दिल्ली एक बेस्ट जगह है।
जी।
तो मुझे वहाँ किसी वजह से उन्होंने रेगुलर नहीं किया। तो फिर मेरे को पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने प्रोफेसर का पोस्ट ऑफ़र किया। तब मेरी उम्र केवल थर्टी नाइन ईयर्स थी। आ, लेकिन मेरा फैमिली यहीं पे था। आ, मैं दिल्ली आना चाहता था तो मैं छः महीने बाद लुधियाना से वापस फिर यहीं पर इसी पूसा कैंपस में एक national institute of agriculture economics and policy है, तो मैं उसमें प्रोफेसर या प्रिंसिपल साइंटिस्ट के रूप में आया। तो आते ही मुझे उस समय एक बहुत बड़े चैलेंज को लेकर रिसर्च करने का मौका मिला। वो था कि 95 में इंडिया डब्ल्यूटीओ का मेंबर बना। डब्ल्यूटीओ 95 में आया, सभी लोग उसका मेंबर उसी समय बने। तो देश में एक बहुत बड़ा चर्चा था कि डब्ल्यूटीओ से हमारा एग्रीकल्चर जो है बर्बाद हो जाएगा, हमें उसका मेंबर नहीं बनना चाहिए। तो आ, मेरे बारे में किसी ने शरद पवार जी को बताया, तब वो अपोजिशन में थे, तो वो हमारे केंद्र में आए कि आपका नाम मुझे डॉक्टर आर एस परोदा ने बताया है, तो आप मुझे ज़रा सेमिनार दीजिए।
जी। जी। जी।
तो मैंने उन्हें बताया कि मेरे ये विचार हैं। फिर उन्होंने मुझे बताया कि मैं तो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी इधर उधर ऐसे ही गया, यहीं पे आप इतना अच्छा एग्रीकल्चर पे वर्क कर रहे हो। फिर दस दिन के बाद उन्होंने महाराष्ट्र के सारे फार्मर लीडर को अपने घर पे, वो रकाबगंज गुरुद्वारे की बैक में रहते थे, वहाँ पर बुलाया और मेरे से उनका इंटरेक्शन कराया। तो जब मुझे लगा कि मेरी रिसर्च की जो है एक ट्रैक्शन है, उसकी एक वैल्यू है, जिसे फार्मर भी नहीं तो पेपर थ्योरेटिकली होते हैं, तो फिर मैं एक अपनी रिसर्च को थोड़ा सा एक मोड़ दिया कि मुझे अपनी रिसर्च की वैल्यू इस चीज़ में नहीं देखनी कि पेपर कहाँ छपा है, मुझे इस चीज़ में देखनी है कि इस पर जो लोग इससे प्रभावित हैं वो कितने लोगों का ध्यान जाता है, वो मेरे को कितना पूछते हैं।
वैल्यू है। जी।
फिर ऐसे ही एक बार एक एफएओ है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, वो रीजनल ऑफिस एशिया का उसका बैंकॉक में है, तो वहाँ एक इंडियन ही थे आर बी सिंह जो उसके डायरेक्टर थे, तो उन्होंने मुझे एक सेमिनार के लिए वहाँ बुलाया जो पूरे एशिया पे था।
जी। जी।
तो मैंने वो सेमिनार दिया पूरे एशिया के बारे में कि आपका ट्रेड सिचुएशन क्या है डब्ल्यूटीओ के साथ, आप बाहर निकलने का मत सोचें, उसी में रह के आप कैसे आ, उसका लाभ उठा सकें, कैसे अपना सरवाइव कर सकें, उस ओर जाएं।
जी।
तो जिस दिन मैंने वापस आना था बैंकॉक से, तो वहाँ जो कुछ लोग थे उन्होंने डॉक्टर आर बी सिंह को बताया कि एक ऐसे ऐसे इंडिया से यंग प्रोफेसर आया है, उसने बड़ा कमाल कर दिया। तो आर बी सिंह साहब ने मुझे कहा आप मेरे ऑफिस में आके फिर आप वापस इंडिया जाना। तो मैंने कहा जी मैं तो पहली बार आया हूँ, यहाँ की लैंग्वेज भी मुझे समझ नहीं लग रही, थाईलैंड में कोई भी आदमी इंग्लिश नहीं समझता, कैसे आना है, मैं तो मतलब ऐसे खोया खोया सा महसूस कर रहा हूँ।
जी। जी।
उन्होंने कहा नहीं मैं कार भेज रहा हूँ।
जी।
तो मतलब बताने का ये है कि उनको इतना इस बात से खुशी हुई। उसके बाद उन्होंने मेरे को 10-15 असाइनमेंट एफएओ और साउथ एशिया में और साउथ ईस्ट एशिया में काम करने के लिए उन्होंने दिए। तो फिर इस तरह से मेरा थोड़ा नाम इंटरनेशनल लेवल पे होने लगा। फिर गवर्नमेंट ने मुझे सार्क जो दक्षिण एरिया के क्षेत्रों का संस्थान था, मुझे उसका नोडल ऑफिसर भी आ, सरकार ने आ, बनाया।
जी।
उसी दौरान मुझे ऑस्ट्रेलिया में विजिटिंग प्रोफेसर उन्होंने खुद बुलाया, वहाँ गया और मैं जापान में फिर वहाँ गया। लेकिन एक और बात है कि वो institute of economic growth Delhi university जिसने मुझे एसोसिएट प्रोफेसर नहीं रखा था, उन्होंने वर्ष 2002 में आ, मेरे को रिक्वेस्ट किया कि आप थोड़ी देर के लिए हमारे यहाँ प्रोफेसर आ जाइए, और उसके बाद हाँ और उसके बाद एक और बात बताता हूँ कि अब मैं उस इंस्टीट्यूट की गवर्निंग बॉडी का चेयरमैन हूँ।
ये जीवन की एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी।
<laughs> तो आप यदि अच्छा काम करें और ईश्वर की कृपा हो तो जो चीज़ें कभी आपको डिनाई हुई होती हैं वो अपने आप आपके आगे आ जाती हैं।
एक सर आपने नाम लिया है पद्मश्री डॉक्टर आर एस परोदा जी का, जो हमारे राजस्थान से हैं, जाट समाज से हैं, और उनका भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के डीजी रहे और कृषि मंत्रालय के सचिव रहे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एक बड़ी पोस्ट थी। उनके बारे में मैं आपके ख्यालात जानना चाहता हूँ।
मैंने जब यहाँ ज्वाइन किया national institute of agriculture policy में, तो वो इंस्टीट्यूट उन्होंने ही क्रिएट किया था।
जी। जी।
तो उसका जो वो डायरेक्टर लाए थे वो डॉक्टर दयानाथ झा थे, वो उनके क्लास फेलो थे, वो अमेरिका से उनको लेकर आए थे।
जी।
तो मैं उनसे मेरा इंटरेक्शन हुआ, जैसे मैंने कहा कि पवार साहब को भी उन्होंने ही कहा कि हमारे सेंटर में भी एक यंग रिसर्चर डब्ल्यूपीओ पे काम करता है, आप उनकी भी बात सुनिए।
जी। जी।
वो बहुत ही इनकरेज सबको करते थे और वो हमें इतना वैल्यू देते थे कि उस समय उन्होंने एक इंडियन साइंस कांग्रेस की, जिसके वो प्रेसिडेंट थे, और वाजपेयी साहब को उन्होंने वहाँ बुलाया था।
स्थापना
वो जो अपना एड्रेस उन्होंने वहाँ देना था उसे डिस्कस करने के लिए वो शाम को हमारे सेंटर में आकर बैठते थे और एक एक उसका शब्द वो हमारे से डिस्कस करते थे कि ये कैसे इसको ले।
तो इंडियन एग्रीकल्चर कांग्रेस भी उन्होंने बनाई।
इंडियन साइंस कांग्रेस तो बहुत पुरानी, सौ साल से भी पुरानी है, वो उस वर्ष उसके प्रेसिडेंट बने थे।
अच्छा,
तो एक एग्रीकल्चर साइंटिस्ट के लिए साइंस कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनना बहुत बड़ी बात होती है। एग्रीकल्चर साइंस कांग्रेस का बन सकते हो, साइंस कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनना एक बहुत बड़ी बात होती है। मैं डॉक्टर परोदा की बहुत मेरे मन में उनके लिए सत्कार है और मेरे प्रोफेशनल ग्रोथ में उनकी जो एडवाइस और उनकी जो गाइडेंस थी उसका बहुत बड़ा योगदान है।
इसके बाद में सर हम बात करते हैं डॉक्टर साहब, जब आप अलग अलग देशों में रह लिए, उसके बाद में नीति आयोग में आने का मौका कौन से साल में मिला और किस तरीके से आपने देश के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली नीति आयोग में पिछले कंटिन्यू दस सालों से हो?
जी जी। जब मैं नेशनल सेंटर में था, पहले मैं प्रोफेसर था, फिर मैं नेशनल प्रोफेसर भी बना, फिर मैं वहाँ डायरेक्टर भी बना। तो मेरी पहली एंट्री देश की योजना में कुछ योगदान करने की उस समय हुई जब सोमपाल जी मेंबर एग्रीकल्चर बने थे प्लानिंग कमीशन के।
सोमपाल शास्त्री जी।
जी जी जी, सोमपाल शास्त्री जी। तो उन्होंने मुझे बुला के कहा कि आपको एग्रीकल्चर का चैप्टर लिखने में मेरी मदद करनी है। ये उस समय शायद दसवीं फाइव ईयर प्लान थी मेरे, यदि मेरी मेमोरी ठीक हो तो। तो मैं थोड़ा, मेरा कॉन्फिडेंस नहीं था, मैंने उन्हें कहा कि सर मैं लिखूँगा ये चैप्टर। तो वो अच्छे, बहुत अच्छे अर्थशास्त्री हैं, लोग शायद इस बात को नहीं जानते, बहुत बहुत योग्य और हाँ हाँ बहुत विद्वान व्यक्ति हैं।
हाँ नहीं, सोमपाल शास्त्री के बारे में मैंने सुना और बहुत अच्छे विद्वान व्यक्ति हैं।
तो उन्होंने मुझे कहा, डॉक्टर रमेश आप किसान परिवार से आते हो, ये बाबू जो यहाँ चैप्टर लिखेंगे उसको पढ़ोगे तो माथा आप अपना फोड़ोगे, तुम बहुत अच्छा चैप्टर लिखोगे, बाकी मैंने देखना है, तुम चैप्टर। वो मेरी फर्स्ट एंट्री एक थी। फिर उसके बाद जो यूपीए की गवर्नमेंट के 10 साल थे 2000, उससे पहले मतलब फिर एंट्री शुरू हो गई और वाजपेयी साहब की गवर्नमेंट में आपके बाड़मेर से जो फाइनेंस मिनिस्टर से जसवंत सिंह जी, तो उन्होंने मुझे फिर एक इन्वेस्टमेंट कमेटी एग्रीकल्चर में बनाई थी मिर्धा जी की अध्यक्षता में। तो उन्होंने मुझे, हाँ जी हाँ जी, तो मुझे उन्होंने उसका एक मेंबर रखा।
रामनिवास मिर्धा जी के थे। जी।
तो ऐसे फिर मैं रजिस्टर होता गया सेक्रेटरीज़ की नज़रों में, जो हमारे सिस्टम के टॉप के लोग हैं उनकी उनकी नज़रों में। और फिर यूपीए के जो 10 साल थे 2004 से 2014 में, उनके बीच में जो भी ये हमारी फाइव ईयर प्लान बनी उसमें मैं वर्किंग ग्रुप को चेयरमैन था, फिर मैं स्टीयरिंग कमेटी जो है उनका चेयरमैन था।
चौदह। जी।
आ, मैंने कभी भी कुछ लेने के लिए वो काम नहीं किए थे।
जी।
मैं एक बार की बात बताता हूँ कि जब स्टीयरिंग कमेटी का रिपोर्ट हम लिख रहे थे, जो उनके चेयरमैन थे डॉक्टर हनुमंथा राव, उन्होंने मेंबर एग्रीकल्चर प्रोफेसर अभिजीत सेन थे, उन्होंने मुझे कहा कि ये रिपोर्ट आपको लिखना है, आप कितने पैसे लेंगे कंसल्टेंसी के?
जी। जी।
तो मैंने पूछा कि सर मैं पूछ सकता हूँ हनुमंथा राव साहब से कि आपने कितने पैसे इसके लिए लिए हैं? तो वो हंसे, वो बहुत बड़े आदमी थे, वो कभी पैसे ऐसे लेते नहीं थे। तो मैंने कहा सर मैंने भी आपके संस्थान में काम किया है, जब आप कुछ नहीं ले रहे तो मैं भी इसको आपकी इज्जत के रूप में एक काम करूँगा कि मैं आपकी इज्जत कर रहा हूँ। उन्होंने मुझे यहाँ तक कहा कि लेकिन ये काम तुम मेरे लिए नहीं कर रहे, सरकार से पैसा लेने में कोई बुराई नहीं है, तुम जो कहो हम कंसल्टेंसी दे देते हैं। मैंने कहा नहीं सर, मैं कोई कंसल्टेंसी नहीं लूँगा, रिपोर्ट मैं अच्छी तरह से लिखूँगा। व्यास साहब भी उसके मेंबर थे आपके राजस्थान से। फिर वो रिपोर्ट आप कभी निकाल के देखें स्टीयरिंग कमेटी की, उस पर नीचे लिखा हुआ है मोंटेक सिंह आहलूवालिया ने ये रिपोर्ट डॉक्टर रमेश चंद की कंट्रीब्यूशन के बिना तैयार नहीं होती। और फिर उन्होंने जी जी उन्होंने तब वही थे ना।
ये मोंटेक अहलूवालिया जो योजना के उपाध्यक्ष थे।
फिर उन्होंने उसका प्रेजेंटेशन डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के आगे भी मेरे से कराया था। लेकिन मैं कभी भी एक पॉलिटिक्स की ओर कोई झुकाव मेरा नहीं था। प्योरली एज ए प्रोफेशनल मेरा कंट्रीब्यूशन होता था। इस दौरान एक दो बार कुछ और टॉप लेवल की कुछ पोजीशन के लिए भी कंपटीशन हुआ था। तो नज़रों में मैं ऐसे था कि ऐसा एक व्यक्ति है जो एग्रीकल्चर में काम करता है। फिर जब वो नीति आयोग बनाया प्रधानमंत्री जी ने तो उन्होंने राजस्थान में शायद गंगानगर में एक रैली में ये कहा कि हम एग्रीकल्चर पे एक टास्क फोर्स बना रहे हैं, ये पहला काम कर रहे हैं।
जी।
और उसके अध्यक्ष उन्होंने आपके राजस्थान के ही जो पहले चेयरमैन, वाइस चेयरमैन थे इसके नीति आयोग के, उनको उन्होंने टास्क फोर्स का चेयरमैन बनाया एग्रीकल्चर हाँ अरविंद पानागढ़िया साहब को।
पनगड़िया जी को।
उन्होंने फिर आगे उस टास्क फोर्स में सात आठ लोगों को रखा और काम डिस्ट्रीब्यूट किया कि आप सब एक एक दो दो चैप्टर लिखोगे।
जी।
लेकिन जो बाकी मेंबर थे, क्या वजह थी, उन्होंने किसी ने भी उस रिपोर्ट का कोई भी चैप्टर नहीं लिखा। फिर पानागढ़िया साहब ने मुझे कहा कि मैं तो बड़ा अब देखो एक अजीब स्थिति में फंस गया हूँ, आप मेरी मदद करिए, अब आप हम दोनों ही पूरी इस रिपोर्ट को मिलकर लिखते हैं।
जी।
तो फिर भी मैंने किसी भी चीज़ की अपेक्षा किए बिना वो रिपोर्ट लिखी, जिससे पानागढ़िया साहब मेरे से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गए। तो उन्होंने भी मेरे को जहाँ तक पता चला है कि प्रधानमंत्री को कहा कि एग्रीकल्चर में यदि किसी को लेना हो तो मेरी ये सिफारिश है कि इनको लिया जाए।
डॉक्टर रमेश जी को लिया जाए।
जी जी। और प्रधानमंत्री जी के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी अब हैं डॉक्टर पी के मिश्रा, वो पहले सेक्रेटरी एग्रीकल्चर थे, तो उन्होंने कुछ एग्रीकल्चर इंश्योरेंस पे रिपोर्ट बनाई, उसमें भी मेरे को इन्वॉल्व किया था, तो वो जानते थे मुझे अच्छी तरह से।
जी। जी। जी।
तो इन सब लोगों ने, पानागढ़िया साहब ने तो मुझे स्वयं बताया कि मैंने ऐसे ऐसे आपके बारे में बोला है।
जी।
तो उन चीज़ों से जो है मैं समझता हूँ कि मेरे वहाँ पहुँचने में ईश्वर के आशीर्वाद से मुझे वो अवसर मिला।
सर, जब आप 2015 में जब आए तो एज ए मेंबर आप नॉमिनेट हुए योजना आयोग में, जो बाद में नीति आयोग बन गया।
हाँ जी जी, फुल टाइम मेंबर। तो मैं वहाँ, मैंने वहाँ ज्वाइन किया। पानागढ़िया साहब वाइस चेयरमैन थे और तब हम तीन मेंबर बने, एक डॉक्टर विवेक देवरॉय इकोनॉमिस्ट हैं वो, और दूसरे डॉक्टर सरस्वत जी जो डीआरडीओ के चेयरमैन रहे बहुत लंबे समय तक, बड़ा माने हुए वो साइंटिस्ट हैं। तीसरा मैं था और हमारे वाइस चेयरमैन पानागढ़िया साहब थे। सो ऐसे शुरुआत जो है नीति आयोग की हुई।
अच्छा, नीति आयोग में जब 2015 से आप काम करने लगे तो किस किस तरीके से काम हुआ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ किस तरीके की बैठकें हुई, किस तरीके से उनका इंटरेक्शन और जो आपकी विशिष्ट योग्यता है उसका परिचय देने का अवसर मिला?
हाँ, इसमें एक तो मैंने वही बताया कि टास्क फोर्स डॉक्टर पानागढ़िया और मैंने उसको मेन लिखा, तो वो भी उनके तक पहुंची होगी। और फिर उसके बाद पानागढ़िया साहब ने एक थ्री ईयर एक्शन एजेंडा, या फाइव ईयर प्लान तो नहीं बननी, हम तीन साल का एक्शन एजेंडा बनाएंगे, उसके बाद फिर मीडियम टर्म फ्रेमवर्क बनाएंगे, फिर विज़न बनाएंगे। तो फिर हमने वो थ्री इयर्स एक्शन एजेंडा बनाया। उस दौरान भी प्रधानमंत्री जी से जो है मौका मुझे मिला। लेकिन उसी पीरियड में सरकार बहुत सी नई नई योजनाएं एग्रीकल्चर के लिए लेकर आई, जिनमें कृषि में मार्केट में कैसे सुधार किया जाए, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किस तरह का होना चाहिए। तो उन सब में बड़ा टॉप लेवल की मीटिंग्स होती थी, कैबिनेट मिनिस्टर बाकी होते थे, पीएमओ का स्टाफ और ऐसे नीति आयोग। तो फिर वहाँ मैं खूब तैयारी करके जाके अपना जो है योगदान इन सभी में देने लगा। उसके बाद में वो फिर एक इंस्टीट्यूशनलाइज प्रोसेस हो गया कि प्रधानमंत्री जी नीति आयोग में आएँ या मीटिंग बुलाएं। कोविड के दौरान वो मीटिंग्स जो है वो ऑनलाइन होती रही। तब से ये सिलसिला नियंत्रित <laughs> लगातार चल रहा है। जी जी।
एक किसान पुत्र होने के नाते किसानों की सबसे बड़ी संस्था में, देश के निर्माण की संस्था में नीति आयोग में आप स्थायी मेंबर हैं। किस तरीके से मानते हैं कि किसान पुत्र होने के साथ मैंने अपने फ़र्ज़ को निभाया है और अपने अपने जीवन में एक सेटिस्फिकेशन मानते हैं?
मैं अभी भी ये समझता हूँ कि मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी एग्रीकल्चर की बैकग्राउंड है। मैं जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी था तब भी जब चाय पे कोई चर्चा होती थी, किसी मुद्दे पे बात जो है उलझ जाती थी, तो डायरेक्टर भट्टाचार्य साहब ये कहते थे कि भाई अब जो आदमी कृषि का वास्तविक नॉलेज रखता है अब उससे पूछते हैं कि उसका क्या मत है। और मेरा जो कृषि से जो अटैचमेंट है वो केवल बचपन का नहीं है। मैं अभी भी जो मेरा फार्म है मैं वहाँ पर हर डेढ़ दो महीने में जाता हूँ, वहाँ पूरे अपने फार्म पे खेती कराता हूँ, किसानों से मिलता रहता हूँ। कोई भी जब इशू हो तो मैं विज़िट करता हूँ फील्ड।
अभी कुछ दिन पहले हमें एक नोट बनाना था कि डायरेक्ट सीडेड राइस, कि यदि सीधा आप धान को लगाओ बजाय इसके कि आप उसकी पनीरी को ट्रांसप्लांट करो, तो वो किस तरह से चल रहा है, उसका पानी पे क्या असर है। तो मैं वो पानीपत के डिस्ट्रिक्ट्स में वहाँ जाके किसानों से मिलके उन सब के खेत देख के, क्योंकि वो जानकारी जो आपको मिलती है उससे जो भी आप कोई नीति बताते हो या समाधान बताते हो उसमें एक यथार्थवाद आता है, एक प्रैग्मेटिज्म जो है वो वो आता है। तो वो मैंने जारी उसको उसको रखा और मैं ये समझता हूँ कि मैं जहाँ से आ, मेरा बचपन था, जहाँ से मैं आ, सब कुछ ले देकर बड़ा हुआ, पढ़ा, सब कुछ किया, तो यदि मैं कोई सही पॉलिसी बनाकर उसको रख सकूं तो वो उस ऋण का एक अंश चुकाने के बराबर है।
बिल्कुल, तो ये थे डॉक्टर रमेश चंद जी बजाड़, जिन्होंने किसानी से अपना जीवन शुरू किया, किसानों के लिए समर्पित रहे और देश की सर्वोच्च नीति निर्माण संस्था नीति आयोग में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में स्थायी सदस्य के रूप में आप काम कर रहे हैं। टीम JVP Media Group की तरफ से आपको बहुत सारा धन्यवाद, किसान अन्नदाताओं की तरफ से धन्यवाद। और सर, मैं आपको राजस्थान आने का निमंत्रण देता हूं, मेरे गांव आने का निमंत्रण देता हूं, जहां पर किसान अन्नदाताओं का मेला लगता है। लोकदेव श्री राला बाबा राष्ट्रीय शिक्षा कला और संस्कृति मेला होता है। और हम JVP Media Group की तरफ से आपको एक एक्सीलेंस अवार्ड, हमारा एक छोटा सा सम्मान आपको बड़े व्यक्तित्व के साथ में प्रस्तुत करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।